नमस्कार मित्रों, कई बार आप महसूस करते होंगे कि यार मैंने एक बार प्रैक्टिस कर ली, दो बार प्रैक्टिस कर ली, ये बार बार प्रैक्टिस क्यों करना? तो मित्रों, एक बहुत सीधी सी बात है, आज आपको इस चीज़ का अनुभव नहीं होगा, लेकिन हम जैसे आपसे 15-20 साल सीनियर लोगों से जो कि अब प्रोफेशनल करियर में हैं, उनसे पूछिए कि भाई एक दो नंबर का मतलब क्या है, तो आपको पता चलेगा। या जो आपके जस्ट दो तीन साल सीनियर लोग हैं जिन्होंने कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दी है, उनसे पूछिए तो आपको पता चलेगा कि एक दो नंबर का मतलब क्या है। जब मित्रों एक नंबर के में हजारों की रैंकिंग चेंज हो जाती है तो पता चलता है कि एक नंबर का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए किसी ने कैट का एग्ज़ाम दिया या सीपीईटी का एग्ज़ाम दिया या फिर मेडिकल के लिए पीएमटी का एग्ज़ाम दिया या अन्य कोई भी एग्ज़ाम दिया, बैंक की सर्विसेज ले लीजिए, एसएससी की सर्विसेज ले लीजिए, आईएएस पीसीएस की ले लीजिए, जिसमें जो एग्ज़ाम देने वाले लोग हैं वो लाखों की संख्या में हैं और सीट्स बहुत कम हैं। या नेट जेआरएफ ले लीजिए, तो आप देखेंगे कि एक नंबर के कारण मामला इधर से उधर हो जाता है और वो एक सेकेंड, दस सेकेंड, पंद्रह सेकेंड या पॉइंट्स में एक्यूरेसी, पॉइंट्स में एक्यूरेसी मतलब आप ऐसा समझ लीजिए कि सौ में से केवल एक नंबर ज़्यादा होने के कारण या एक फिल इन द ब्लैंक या राइट रॉन्ग सही कर लेने के कारण, मल्टीपल चॉइस सही कर लेने के कारण या एक नेगेटिव मार्किंग के कारण आपकी रैंकिंग बदल जाए, आपकी किस्मत बदल जाए, आपका साल बदल जाए, क्या कुछ हो जाता है। और इसको कैसे आप बाहर कर सकते हैं, इस स्थिति से कैसे बाहर निकल सकते हैं, तो वो ये है कि अपने आप को इम्प्रोवाइज़ करके। आपका कंपटीशन किसी और से नहीं है, आपका कंपटीशन खुद से है और अपने आप को कंटिन्यूअसली इम्प्रूव करते रहें तो बट ऑब्वियस है कि आपकी अपॉर्चुनिटीज़ के, आपके बेटर होने के, आपकी डिजर्विंग करियर के मिलने के चांसेस हंड्रेड परसेंट बढ़ जाते हैं। तो मित्रों, यदि ऐसा लगता है कि यार ये तो मैंने कर लिया है, चाहे वो कोई न्यूमेरिकल हो, चाहे रिवीजन हो, या फिर कुछ और, तो उसको एक तरफ साइड में रख दीजिए और अभ्यास करते रहिए, क्योंकि वही है जो आपको सौ या कभी ज़रूरत पड़े तो हज़ारों और कभी ज़रूरत पड़े तो लाखों लोगों से आगे कर सकता है। आप एक चीज़ का अंदाज़ा लगाइए कि मान लीजिए आपने दो घंटे ज़्यादा पढ़ लिया तो उससे मान लीजिए एक नंबर ज़्यादा आया और आपका आईआईटी जेईई में या कैट में या जैट में या पीएमटी में जो भी आपकी एस्पिरेशंस हैं उसके हिसाब से रैंकिंग लग गई। और एक ऐसी सिचुएशन है इमेजिन करिए कि एक नंबर न होने के कारण वो चीज़ नहीं हो पाई। अगर वो चीज़ नहीं हो पाई तो साल भर इंतज़ार करना पड़ेगा। दो घंटे के कारण आपको पूरे तीन सौ पैंसठ दिन और 24 घंटे इंतज़ार करना पड़ेगा। क्या बेहतर है, वो दो घंटे रोज़ का पढ़ लेना या 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन इंतज़ार करना और अगल-बगल के लोगों के, दोस्तों के ताने सुनना। देखिए, मैं जानता हूँ आप अपने लिए पढ़ाई नहीं कर रहे, ये आप दोस्तों के लिए पढ़ाई नहीं कर रहे, आप नात रिश्तेदारों के लिए पढ़ाई नहीं कर रहे, राइट? बट अपने लिए तो कर रहे हैं, अपने फ्यूचर के लिए तो कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली क्या है हमारे हाथ में? पढ़ाई करना, कोशिश करना और लगे रहना, और बाकी तो ऊपर वाला करेगा ही, क्योंकि अगर प्रयास किया गया है तो उसका फल तो मिलना ही है। अगर प्रयास नहीं किया गया तो हो सकता है कि भाई कोई गुंजाइश हो, कोई डाउट हो, बट अगर प्रयास किया गया है तो बट ऑब्वियस है फल मिलना ही मिलना है। So best of your luck मित्रों, मैं इसी तरीके से कुछ न कुछ आप लोगों को मोटिवेट करता रहूँगा और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आप लोग आगे बढ़ते रहिए।